सबसे पहले मैं आपको शॉकिंग न्यूज बता रहा हूं, इस साल JEE 2024 का अप्रैल का रिजल्ट आ चुका है, नाइट में ही आया है रिजल्ट और काफ़ी स्टूडेंट चौंक गए हैं कि ऐसा क्यों, ऐसा क्या हो गया इस बार रिजल्ट में। तो देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट ना जो एक्सपेक्ट किए थे कि मेरा ये रिजल्ट होगा, इस तरह से मार्क्स आएंगे, तो कहीं ना कहीं उसमें बदलाव तो ज़रूर दिख रहा है इस बार। मैंने भी देखा है कि जो स्टूडेंट जैन का सेशन में एग्जाम दिया था वो बहुत बेस्ट रहा है, क्योंकि उस समय बच्चे ना बोर्ड्स के एग्जाम में इन्वॉल्व थे। लेकिन अभी अप्रैल वाले में थोड़ी कंपटीशन बढ़ गई है। अब सोचिए, एक लाख सत्रह, वन लाख एटीन थाउजेंड यानी एक लाख अट्ठारह हजार स्टूडेंट ने अपीयर हुआ है ये अप्रैल का सेशन में, जिसमें से ग्यारह हजार रिजल्ट दिया गया है। तो देखिए, मैं इस वीडियो के अंदर काफ़ी सिर्फ बताने वाला हूं कि कितना All India Rank आएगा, कितने मार्क्स पे, कितने percentile पे कितना रैंक आपको आने की उम्मीद है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये भी मैं बताऊंगा कट ऑफ कितना रहा इस साल JEE Mains का, और पिछले के रिस्पेक्ट में क्या ऐसा चेंज आया है कि इस तरह से जो एक तरह का शॉकिंग न्यूज बन चुका है इस बार का। तो देखिए, जे, JEE Mains session second result जो नाइट में आई है, मतलब 24 तारीख को रात में ही आ गया, ग्यारह बारह, ग्यारह बजे के बाद आया है, ठीक है। तो मैंने 25 तारीख को आज है, तो इसलिए मैं आज वीडियो बना रहा हूं आपके लिए। तो देखिए, कट ऑफ percentile जो है ना, जो सेशन फर्स्ट और सेकेंड दोनों मिलाकर अगर हम बात करें, अप्रैल का सेशन और जैन का सेशन, दोनों के बेसिस पर हम एनालिसिस कर रहे हैं। तो इस साल का आप देखिए कि जो अनरिजर्व है, यानी जिसको रिजर्वेशन नहीं है, जनरल कैटेगरी की अगर हम बात करें तो यहां पर देख लीजिए आपका, ये देखिए 93.23 जो है कट ऑफ गया है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं, ठीक है, मैंने देखा है, ठीक है, Career Platform में भी हमारे जो तीन सेंटर हैं, ठीक है, काफ़ी स्टूडेंट जो है इस कट ऑफ को पार किया गया इनके द्वारा, ठीक है। किसी का 96 percentile है, किसी का 93.43 percentile है। तो वो लोग तो शॉर्टलिस्टेड हो ही गए हैं JEE Mains के एडवांस के लिए। तो क्योंकि जनरल का जो कट ऑफ है ना, ये जनरल है, अनरिजर्व का मतलब जनरल में हो, तो 93.23 गया है। ईडब्ल्यूएस का 81.32 है, ओबीसी का जो है अदर बैकवर्ड कास्ट का 69.67 कट ऑफ है, ठीक है, और एससी का जो है 46.69 percentile, जो percentile की मैं बात कर रहा हूँ, इतना percentile पाया है कट ऑफ इसका इस साल का। इसके अलावा भी हम काफ़ी डिटेल आपके साथ बता रहा हूँ, ठीक है, ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। देखिए मैं बताता हूँ यहाँ पे क्या लिख रहा है कि total number of unique candidate registered in both session, ठीक है, जैन और April of the JEE Mains 2025, यानी वन लाख फोर्टी सेवन थाउजेंड इतने जो है इसमें आ रहे हैं, ठीक है। उसी तरह से, ठीक है, और अपीयर जो बोथ सेशन में हुए हैं, ठीक है, fourteen lakhs fifteen thousand one one zero करके इस तरह से है। तो आप इस पे उतना फोकस नहीं करेंगे, मेन फोकस आपका जो है यहाँ पे ये देखिए कट ऑफ जो है आपका, जो, जो स्टूडेंट हंड्रेड percentile लाएगा, ठीक है, वहाँ से लेकर के मिनिमम कितने लिए गए हैं रिजल्ट। तो देखिए यहाँ पे अनरिजर्व जो है जनरल कैटेगरी का 100 percentile से 93.23 percentile, मतलब इसके बीच में टोटल नंबर ऑफ जो candidates हैं, यहाँ पर देखिए कितने कैंडिडेट को सिलेक्ट कट ऑफ में लिया गया है। देखिए क्या होता है, JEE जो है, जो अभी रिजल्ट आया है मेंस का, उसमें क्या किया कि हर कैटेगरी से कुछ कैटेगरी से, जैसे जनरल है, ओबीसी है, सब कैटेगरी से कुछ रिजल्ट को फिक्स करके टोटल मिलाकर ढाई लाख रिजल्ट दिए हैं, ठीक है। तो ढाई लाख में देखिए ना ninety seven thousand three five one, मतलब संतानवे हजार तीन सौ इक्यावन तो जनरल से रिजल्ट बन गया। उसके बाद जो है इसकी कट ऑफ गई है कितना, देखिए यहाँ पे 93.23, यानी 100 percentile से 93.23 के बीच का सारा इतने कैंडिडेट लिया गया है। ये सब जीनियस स्टूडेंट है, समझ लीजिए, ठीक है। ये उसके बाद जो है आप देख लीजिए 93.20 से लेकर के जी आपका यहाँ तक का कट ऑफ जो है ना 3973 कैंडिडेट को लिया गया है, ठीक है, पीडब्ल्यू डी कोटा से, ठीक है। ईडब्ल्यूएस कोटा से 93.23 जो कट ऑफ आया है वो 81 पर गया है, मतलब इसका कट ऑफ ये है, ये कट ऑफ है हर कैटेगरी का। तो 81 इसमें ना पच्चीस हजार स्टूडेंट लिया गया है। ओबीसी वाले में सड़सठ हजार, sixty seven thousand five hundred seventy candidate को लिया गया है इसमें। उसके बाद एससी से पैंतीस हजार आसपास और एसटी से जो है एटीन थाउजेंड यानी point eighteen thousand seven hundred eighty इतने स्टूडेंट का। तो सारे स्टूडेंट को अगर आप ऐड करेंगे तो इतने स्टूडेंट को शॉर्टलिस्टेड किया गया है JEE Advanced के लिए, ठीक है। और ये हर कैटेगरी वाइज जो है ना कट ऑफ है, percentile इन percentile, ठीक है। बहुत स्टूडेंट ऐसे देखिए इस बार जो है ना मैंने देखा है कि ज़्यादातर रिजल्ट जो है ना महाराष्ट्र, तेलंगाना, हैदराबाद, गुजरात, हरियाणा, ये सब का रिजल्ट आ रहे हैं। बिहार में कम कैंडिडेट हैं, रिजल्ट तो आ रहे हैं बिहार के स्टूडेंट का भी, लेकिन जो 100 percentile के आसपास जो है 56 स्टूडेंट को मैंने देखा है कि उसमें बिहार के स्टूडेंट कम है, ठीक है। बाहर के जैसे हैदराबाद, ये सब यहाँ इस सब एरिया में ना JEE की तैयारी के लिए लोग ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, ज़्यादा उधर से रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं। आप जानते ही हैं हैदराबाद ट्रिपल आईटी कितनी फेमस कॉलेज है, बहुत अच्छी कॉलेज है। अगर हैदराबाद ट्रिपल आईटी अगर मिल रहा है आपको तो समझ लीजिए बहुत अच्छी रैंक चाहिए। अब मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कितने रैंक, कितने percentile पर क्या रैंक आ सकता है। जैसे देखिए अगर हम एनालिसिस करें तो अगर आपका 100 में 100 percentile तो हम बात नहीं करते हैं, अगर ninety nine point nine six percentile अगर आपका आ रहा है, क्योंकि कोई स्टूडेंट JEE Mains जैन का दिया होगा, कोई ने अप्रैल का दिया होगा, तो दोनों में जो बेस्ट होगा उसके बेसिस पे आपका percentile डिसाइड हुआ होगा, ये तो पता है। अगर आपका 99.96 percentile आ रहा है, यानी कल जो रिजल्ट आई है, ठीक है, JEE Mains का, तो आप सोच लीजिए कि आपका All India Rank 600 से 900 के बीच आएगा। मेरा जो अनुमान है, मैं जो एनालिसिस करके आपको बता रहा हूं, बहुत अच्छे रैंक आएंगे आपके।
अगर आपका 99.95, अब देखिए पहले के समय में इतने पे ये रहा, देखिए कितनी कम का डिफरेंस है, इसका मतलब कहीं ना कहीं कंपटीशन बढ़ा है, हैवी कंपटीशन है आज के डेट में, ठीक है, JEE के तरफ। देखिए India में ना आईटी सेक्टर बूम है, आपको पता है, इसलिए करके इतनी सारे कंप्यूटर साइंस, आईटी, मतलब इंजीनियरिंग का डिमांड है आज भी, ठीक है। मैं देख रहा हूँ बहुत स्टूडेंट साइंस ले रहे हैं। एक समय की बात बताता हूँ आपको, ये कुछ दिन पहले जब मैं 2016 में कोचिंग ओपन किया था तो उस समय हमारे यहाँ पे ज़्यादा स्टूडेंट कॉमर्स का आते तो मैं बड़ा चिंतित होते थे। आज के डेट में 95% से ज़्यादा स्टूडेंट साइंस वाले आ रहे हैं, ठीक। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं साइंस लेना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं बच्चे। देखिए 99.95 पे आपको नौ नाइन हंड्रेड से लेकर 26, मतलब ये मानकर 900 से लेकर 2600 के बीच All India Rank आएगा। अगर आपका 99.83 percentile है तो 2600 से लेकर 5000 के बीच आपका रैंक आएगा। और 99.68 percentile पे आपको देखिए 5000 के आसपास रैंक चला जाएगा, 5000 से 10000 के बीच में। और 99.37 पे 10000 आपको रैंक बन सकता है। 99 पे आप 0.008 पे अगर 15000 के आसपास रैंक बनेगा और 98.68% पर 21000 आपको रैंक बनेगा। अब बहुत स्टूडेंट के दिमाग में आ रहा होगा सर ये बताइए कि मेरा जो ना, ये बताइए आप, एक चीज मैं बताता हूँ, बहुत स्टूडेंट के दिमाग में आ रहा होगा कि सर मेरा तो जो है ninety, ninety three point four five मेरा percentile आ रहा है, तो मेरा कितना रैंक बनेगा। तो मेरा मानना यह है अगर आपका, अगर ये percentile है तो आप सोच लीजिए आपका रैंक, All India Rank 1 लाख से ऊपर है। मतलब ये मान कर चलिए 1 लाख तो नहीं बोलेंगे, 1.5 लाख से लेकर के 2 लाख के बीच जाएगा आपका रैंक, बढ़ भी सकता है लेकिन इसके अंदर नहीं आएगा, ठीक है। 1.5 लाख से आपको 2 लाख के बीच आपका रैंक बन सकता है। खैर जो मेंस में एडवांस के लिए अपीयर हो रहे हैं, जो क्वालिफाइड कर रहे हैं, उनको हमारे तरफ से बहुत बहुत कुछ कॉन्ग्रेचुलेशन। Career Platform के सभी स्टूडेंट के साथ साथ अदर जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन, बधाई हो आपको कि इतने आपने अच्छा रिजल्ट लाया, ठीक है। और नेक्स्ट टाइम ध्यान रखेंगे आप एडवांस में, ताकि वहां अच्छे से फोड़ डालना है, नहीं तो ये ध्यान रखना बच्चों। तो किसी किसी स्टूडेंट को अगर 80 percentile आया सपोज करें तो घबराए नहीं, उनको भी अच्छे कॉलेज मिलेंगे। कोई जरूरी नहीं कि अगर आप एडवांस आप निकाल लेते हैं तभी आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। JEE Mains के बेसिस पर भी आपको अच्छे अच्छे कॉलेज मिल सकता है, घबराने की जरूरत नहीं है। एक exam अगर आपने डिस्क्वालीफाई कर दिया, अगर नहीं क्रैक कर पाए, तो इसका मतलब नहीं है कि आप एक exam से आपके पूरे जीवन खराब हो गए, नहीं है। आपको कोशिश करना, बहुत आगे बढ़ेंगे आप, ठीक है। कोई भी हर स्टूडेंट को एडमिशन मिलेगा, कहीं ना कहीं कॉलेज में मिलेगा, और वहां मेहनत करना, अपने एकेडमी में बहुत अच्छे से मेहनत करना है, कॉलेज में बहुत अच्छे मेहनत करना, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा और वहां से भी आप आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं हम। देखिए कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो हंड्रेड Percentile लाए हैं। अब सोचिए वो कितने अच्छे स्टूडेंट होंगे। देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर ये है, ठीक है, ये स्टूडेंट है महाराष्ट्र का, कजारे, ठीक है, नील कृष्णा, ये है ना। उसके बाद देखिए ये एप्लीकेशन नंबर है, ठीक है, ये जो है महाराष्ट्र के दो स्टूडेंट है। ये सब स्टूडेंट ऐसे हैं, ठीक है, जिसके एनटीए स्कोर हंड्रेड Percentile है। बताइए कितना बेहतर रिजल्ट है। देखिए आप ज्यादातर अगर हम आपको बता रहे थे ना, अभी बताइए कुछ स्टूडेंट को मैंने लिस्ट निकाला था, ठीक है, टॉप इलेवन में, तो आप देखिए टॉप इलेवन में ज़्यादातर आपके कहाँ के हैं, महाराष्ट्र के दो हैं, हरियाणा के हैं, राजस्थान के हैं, तेलंगाना, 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 आंध्रा, यानी उधर जो है ना साउथ में ना हैदराबाद एक तरह से देखा जाए तो हब है तैयारी के लिए, ठीक है। तो उधर के स्टूडेंट जो है ना बीटेक प्रोग्राम, ठीक है, ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। नहीं देखिए क्या रैंक है उसका, आपका हंड्रेड Percentile है, आपका भी आएगा, आप घबराए नहीं। तो आज इस वीडियो में मैं यही बताने वाला था। तो मैं आशा करता हूं कि आपका रिजल्ट बहुत अच्छा होगा। एडवांस के लिए अपीयर हो जाइए, अब टाइम नहीं है, मात्र वन मंथ बचे हुए हैं आपके लिए। Wish you all the best, thank you. Career platform.